दुनिया में एक ऐसा रहस मई जंगल भी है जिसमें चलने वाले पेड़ों के साथ-साथ जीओ जनतूओं के मास खाने वाले पेड़ पौधे भी पनफते हैं जिसे दुनिया का सबसे बड़ा जंगल भी कहा जाता है जिसका नाम एमाजोन रेंड फॉरेस्ट है जो ब्राजील से लेकर कोलंबिया पेरु और शाउट अमेरिका जैसे देशों तक फैला हुआ है ये जंगल जितना विसाले उतना ही अपने अंदर रहस्यों को शमेटे हुए हैं आज हम आपको अमाजोन जंगल की कुछ खास और रहस्माई बातों को बताने जा रहे हैं जिसे जानके आपके रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे वाल्किंग ट्री वैसे तो अमाजोन के जंगल में पेर पौदों की कई प्रजातिया हैं जिनका इस्तिमाल जड़ी बूटिया बनाने में किया जाता है लेकिन के आप जानते हैं अमाजोन के घने जंगलों में पेर पौदों की एक ऐसी प्रजाती है जो चलने फिरने के लिए मसहूर है जी हाँ आपने सही सुना लेकिन दुनिया के सबसे रहस में जंगल में ऐसे चलने वाले पीड़ पौदे हकीकत में हैं जिनने वाल्किंग ट्री के नाम से जाना जाता है असल में ये पाम ट्री होते हैं इनकी जगह हर 4-6 मह देने बाद देखेंगे तो इनकी जगहं बदली नजर आएगी और इसी की कारण इन्हें वाल्किंग ट्री भी कहा जाता है उबलने वाली नदी इतने बड़े एमाजोन जंगल में नदी जील झरनों का होना तो एक काम बात है जिसकी मदद से विभिन प्रकार के जिव जंत के बीच में रहता है जो इतना गर्म है की पानी असानी से उबलने लगता है अगर वग्यानिकों की माने तो इस नदी के नीचे सक्रिय ज्वाला मुखी भी हो सकता है जिसकी वजह से पानी इतना गर्म रहता है खैर वजह चाहे जो भी कुछ इस उबलती हुई नदी में मास खाने वाले पेड़ कौदी इंसानों का मास नहीं खाते हैं लेकिन एक कीड़े मखोड़े और छोटे जीवों को अपना भोजन बनाते हैं इन मांसा हारी फूलों में राफलेसिया अर्नोडी का नाम सामिल है जो की एक लाल रंग का बहुत ही बड़ा फूल होता है ये फू अर्शक रंग पास की कीड़े मखोड़ों को अपनी तरफ आकर सित करता है जैसे ही कीड़े मखोड़े इस फूल के अंदर उसके पत्ते पे आते हैं ये अपना पत्ता बंद कर देता है और इनको अपना भोजन बना लेता है रहस्य मई जानवर एमाजोन के जंगल में रिसर इस जीव को विग्यानिकों ने मारी कोक्सी नाम दिया जो इनसानों के लिए बहुत ही खतरनाक सावित हो सकता था दोस्तों आज कि थी हमारी ये वीडियो मैं आसा करूंगा कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो